हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अनीता किचन में। तो आज हम लेके आए हैं ठेकुआ की रेसिपी। ये बिहार का फ़ेमस रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये छठ पूजा के लिए स्पेशल रेसिपी आप सबके लिए लेके आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने बड़ी वाली परात लिए हैं जिसमें हम आटा लगाते हैं। तो यहाँ पे हम एक कटोरी मैदा लिए हैं, तो मैदा को हमने छान के लिए हैं और आधी कटोरी हम यहाँ पे गेहूँ का आटा लिए हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पे गेहूँ का आटा स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने आधी कटोरी सूजी लिए हैं। तो गेहूँ के आटे से क्या होता है ना, मैदा सिर्फ़ खाते हैं तो नुकसान भी करते हैं और गेहूँ का आटा से डाल देंगे ना तो टेस्ट तो वही रहेगा लेकिन नुकसान नहीं करेंगे। और बाइंडिंग भी अच्छे आते हैं गेहूँ के आटे से। साथ ही लीची का पाउडर डाल देंगे इसके फ्लेवर के लिए और सारे चीज़ को मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे हमने एक बाउल लिए, इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी चीनी और एक कटोरी पानी। इसको हम साइड में जब तक रख देते हैं। अब यहाँ पे हम आटे में डालेंगे घी। तो यहाँ पे हमने दो बड़ी चम्मच घी लिए हैं। तो हमें यहाँ पे मोइन के लिए चाहिए ना, तो मोइन लाना है इसमें। हम यहाँ पे दो बड़ी चम्मच घी लिए, तो इसमें एक चम्मच अभी घी डाल दिए हैं। इसको हम इस तरीके से मिक्स करेंगे दबाते हुए मसल मसल के, ताकि इसमें अच्छा सा मोइन आ जाए। तो यहाँ पे हम दोनों हाथों से मसल मसल के इसको हमें मोइन लाना है अच्छे से। तब तक जितना इसको मसलेंगे ना उतना ही ज़्यादा ये खस्ता बनेगी और टेस्टी भी बनेगी। हमारे यहाँ बनाया जाता है ना बिहार में, इसको दोनों हाथ के माध्यम से ना अच्छे से इसको मसला जाता है, हथेलियों पर रख के इस तरीके से अच्छे से मिक्स किया जाता है। इससे क्या होगा ना, टेस्टी भी ज़्यादा बनेगी और खस्ता भी बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से बाइंडिंग आना शुरू हो गया है। तो हमें इसमें इतना ही घी या रिफाइंड तेल डालना है। तो आप यहाँ पे जो भी चाहते हैं ना डालना, वो डाल सकते हैं। अब ना हम जो चीनी पानी घोल के रखे थे ना, तो इसमें से हम दो करछुल डाल देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चीनी जो है ना अच्छे से मेल्ट नहीं हुआ है। तो हमें यहाँ पे चीनी को बहुत ज़्यादा मेल्ट नहीं करना है। इसमें थोड़ी बहुत चीनी रहेगी ना तो ये जैसे मुँह में आते हैं ना करेंसी, तो वो अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ पे हम इसी तरीके से हाथ, दोनों हथेलियों से रगड़ते हुए, इसे मसलते हुए हमें यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा टाइट डो तैयार करना है कुछ इस तरीके से। तो हम थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी डालेंगे और इसे हमें हल्का सा टाइट डो है ना लगा के तैयार करना है। तो जितना हमने यहाँ पे चीनी पानी बनाए है ना, तो हमें उतना एक ही बार में यूज़ नहीं कर लेना है। ज़रूरत अगर बच भी जाए तो आप यूज़ कर लीजिएगा, चाय वगैरह बना लीजिएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा यहाँ पे यूज़ नहीं करना हमें, यानी कि पूरा मिला के ना टाइट डो लगाना है। तो यहाँ पे हमारा सारे जो है ना चीनी पानी खत्म हो गया है। तो एकदम हमने परफेक्ट नाप से यहाँ पे बनाए थे। तो इस तरीके से हमें टाइट डो लगा के तैयार कर लेना है। अब हम इसके ना छोटी छोटी लोई तोड़ेंगे, जैसे हम गुलाब जामुन बनाते हैं ना, बस उतना ही उतना हमें लोई तोड़ना है। और जैसे लंबे वाली गुलाब जामुन बनाते हैं ना, वैसे ही हमें शेप दे देना है यहाँ पे। तो यहाँ
अब इसी तरीके से ना सारे को बना लेंगे।
और यहाँ पे हमने सारे लोई ना तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पे हमने कद्दूकस लिए हैं। आप चाहे तो यहाँ पे प्लेन भी बना सकते हैं। तो हम आपको दिखा देंगे दोनों तरीका, आपको जो भी सही लगे ना उस तरीके से बना लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने थोड़ी सी ना कद्दूकस पे तेल लगा लिया है। अब इसको हम एक लोई उठा के इसको हम दबाएँगे हाथ, हथेली के माध्यम से इस तरीके से, जैसे हम दबा रहे हैं ना, बस ऐसे ही दबा लेना ताकि एक साइज़ में नीचे से ना एक साइज़ में बने। अब ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से निकल जाती है और अच्छा वाला डिज़ाइन भी बन जाते हैं। देखिए काफ़ी खूबसूरत सा डिज़ाइन। आप चाहे तो इसको प्लेन बना सकते हैं, तो इसी थाली में ना रखेंगे और हथेलियों से दबा देंगे इस तरीके से। और ये देखिए ये भी बन के तैयार है। यहाँ पे सिर्फ़ फ़र्क इतना होता है ना, इसमें डिज़ाइन बन जाती है और ये प्लेन रहती है और टेस्ट तो वही है दोनों में। तो यहाँ पे हमने सारे को इसी तरीके से बना के कर लिए हैं तैयार। तो चलिए हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने तेल पहले से गर्म होने के लिए रख दिए थे। इसमें थोड़ी सी ना आटा डाल के चेक कर लीजिएगा कि तेल हमारा अच्छे से गर्म है कि नहीं। तो जैसे तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना तो हम इसमें डाल देंगे। तो एक बार में आप जैसे जितना तलना चाहते हैं ना तो उतना ही ठेकुआ यहाँ पे डालना है। यहाँ पे हमने करीब पाँच से छः ठेकुआ डाल दिए हैं और एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे तलने देंगे इसको नीचे से। तो उसके बाद पलट लेना है। देखिए हल्का हल्का सा कलर चेंज होना शुरू हो गया है। तो जैसे इसका हल्का हल्का सा कलर चेंज होना शुरू हो जाए ना तो गैस को ना मीडियम फ्लेम कर लेंगे और इसको हमें तलना है। तो मीडियम फ्लेम पे तलेंगे ना इसको तो ये अंदर तक सिकेगी, अंदर से जैसे कच्चा नहीं रहेगा तो बहुत ही अच्छे से अंदर तक ये पक जाएगी। तो हम अलट पलट करते हुए मीडियम हाई फ्लेम पे अच्छे से क्रिस्पी सुनहरा करते हुए इसे हमें तल लेना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छा सा कलर भी आ गया है प्यारा सा। तो अब इसको हम छान के निकाल लेते हैं। तो हमने बड़ी वाली छन्नी का यहाँ पे इस्तेमाल किया है, इसको हम छान लेंगे। तो अब हम छान लिए हैं, अब इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो बाकी का भी बचा हुआ इसको हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे और लीजिए गर्मा गर्म से हम सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारे छठ पूजा के स्पेशल रेसिपी है, जो कि हमारे छठ पूजा में इसको बनना है, बनाते ही है। और बिहार का फ़ेमस है, कोई सा भी त्योहार हो ना त्योहार तो ये बनना ही है। और ये देखिए कितना खस्ता बनते हैं, साथ ही क्रिस्पी बनते हैं और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक और एक बार आप बनाएँगे ना तो आप इसको बार बार बनाना चाहेंगे। आप चाहे तो इसको महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। और ये देखिए कितना खस्ता बना है। अगर हमारे ठेकुआ की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे वीडियो देखने के लिए सबको दिल से थैंक यू. बाय बाय, कल फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ।